आए अब देखें कि हमने जब कैश फ्लो स्टेटमेंट बनानी है तो उसके बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि ये कंसोलिडेशन का है, आम सिंपल कंपनी का नहीं। तो इसलिए इसलिए इसमें देखें, अब बी इसमें मैंने रखा है तो इसमें देखें क्या चीज़ है। हमने कैश फ्लो स्टेटमेंट बना दी, लेकिन इसकी वर्किंग कि ये फिगरें आई कैसे वो अगली स्लाइड्स में आएंगी। फ्रॉम ऑपरेशन में देखें, operating profit 521 plus interest on debenture. आप कहेंगे ये ऐड क्यों किया? इसलिए कि कैश फ्लो स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट ये है कि आपने profit before interest and tax लेके जाना है। तो आपने अगर इंटरेस्ट पे किया है, यकीनन पे किया है, तो वो इसमें ऐड बैक करें ताकि इंटरेस्ट को अलग से शो करें। अब देखें नीचे जाकर देखेंगे आप कहीं पर कि जो इंटरेस्ट पेड है अलग से माइनस किया है। आप कहेंगे फिर ऐड करने की ज़रूरत क्या है? उसकी स्टैंडर्ड की रिक्वायरमेंट ये है कि this should be profit before interest and tax, इसलिए हमें जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या आफ्टर इंटरेस्ट दिया हुआ है उसको ऐड बैक करना पड़ता है, और नीचे हमने उसको माइनस भी कर दिया। अच्छा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी लॉसेस और डेप्रिसिएशन, इनको हमने एडजस्ट करना है अगेन इस कैश फ्लो स्टेटमेंट में। और इंक्रीज डिक्रीज जो है एसेट्स में, अब इसमें एक प्रॉब्लम जो आएगी आपको नोट करने की वो ये है कि दो सतारह में से माइनस आप करें वन ट्वेंटी प्लस सेवेंटी सिक्स, ये जो सेवेंटी सिक्स है ये आपकी सब्सिडरी का वो पोर्शन जो आपने ख़रीदा है, क्योंकि इससे जो आपकी आ, क्या कहते हैं परचेज आपने नहीं की, इससे कैश आउटफ्लो नहीं हुआ, तो बैलेंस आपका इक्कीस रह गया। इंक्रीज इन डेटर्स में भी यही किया हमने कि जो क्लोजिंग डेटर्स हैं उसमें से अपने पुराने और उसके यानी सब्सिडी के दोनों को मिलाकर माइनस किया। इसी तरह क्रेडिटर्स की बात है कि आपके करंट जो है यानी करंट ईयर के और उसमें से पिछले साल के और जो आपके सब्सिडरी के आ रहे हैं वो माइनस किए, तो ये अच्छा इंटरेस्ट पेड आ गया। और टैक्स पेड में भी देखें आपका टैक्स और उसके टैक्स और वो जो रिबेट आपको मिली है वो माइनस की, तो आपका बैलेंस जो है वो वन वन फाइव जो है वो आ गया टैक्स पेड। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में रिक्वायरमेंट है कि पहले आप प्रॉफिट में एडजस्टमेंट्स करें, फिर आप वर्किंग कैपिटल की जो चेंजेस हैं उसकी एडजस्टमेंट्स करें, फिर आप क्लियरली बताएं कि टैक्स पेड कितना है और इंटरेस्ट पेड कितना है। ये तीन लेवल्स हैं इसके, और ऑपरेटिंग से आपको जो कैश इनफ्लो बना है वो फोर सेवेंटी वन बना। अब आए cash flow from investing activity में।
परचेज ऑफ एसेट्स में आपके अपने और प्लस जो उसके पास से आए हैं, और माइनस करें आप 449 और 422 उसके, तो बैलेंस आपने ख़रीदे 455 के। इसकी डिटेल नीचे आएगी। और कैश पेड ऑन एक्विजिशन, ये क्लियर है, देखें जो कैश पे किया है, जो शेयर इशू किए वो नहीं। नॉर्मली होता है ना शेयर इशू के तो पैसे आए तो इनफ्लो बन जाएगा, नो नो, इस केस में नहीं है। आपने एसेट्स के बदले में शेयर इशू किए हैं तो कैश तो नहीं आया, तो कैश जितना आया वो आ जाएगा, वो 50,000 का है। तो net cash outflow from investing activity 505 ये नेगेटिव में है। और डिविडेंड पेड और इशू ऑफ डिबेंचर जो आपने किए हैं करंट ईयर के, वो अभी इसमें आ जाएंगे क्योंकि वहाँ से पैसा आपको आया है। Net cash outflow for the year 34, यानी वो जो तीनों फिगरें हैं ना, इन्वेस्टिंग के भी और ऑपरेटिंग के भी और फाइनेंस के भी, इन सब को नेट ऑफ करें तो नेट कैश आउटफ्लो बना 34। इसका मतलब ये है कि पूरे साल में आपने पिछले साल का जो भी पैसे आए और इस साल के जो आए आपको नेगेटिव में, यानी कम आ कम हो गए आपके 34,000 से। ओपनिंग कैश था आपके पास 140, अब क्लोजिंग बैलेंस में क्योंकि 34 आपने उसमें से खर्च किया तो बैलेंस आपके पास 106 बच गया। तो क्वेश्चन में प्रॉब्लम है सच नहीं, देखें क्लियर हो जाता है कि तीनों एक्टिविटी को आप नेट ऑफ करके देखें कि आपको इस साल नेट इनफ्लो हुआ या नेट आउटफ्लो हुआ। तो इस केस में नेट आउटफ्लो हुआ। तो जब आप इसको ओपनिंग के साथ मैच करते हैं, ओपनिंग के साथ मैच करते हैं तो देखिएगा कि क्लोजिंग आपका ऑटोमेटिकली जो बैलेंस शीट में नज़र आ रहा है कंसोलिडेटेड वो फिगर आएगी। Thank you very much.